शबे बरात और होली को लेकर कपाली पुलिस ने की शांत्य समीति की बैठक सराइकिला खर्सावा जीले के कपाली ओपी पुलिस एवंग शांती समीति के सदस्संग के साथ की गई बैठक आज संपनुई आपको बता दें आने वाले कुछी दिन में शबिबरात और होली दोनों ही मनाये जाएगा जिसको लेकर कपाली ओपी परभारी सुनिल कुमार भोगता ने कपाली के डांगरडी सामुदाइक भवन में शांती समिती की बैठक रखी थी इस बैठक में कपाली ओपी परभारी सुनिल कुमार भोगता ने दोनों समुदाइके लोगों से अपील की है कि अपने अपने पर्व को शांती पुर्वक और भाई चारे के साथ मनाए कपाली पुलिस आपके लिए ततपर है आज के इस बैठक में तमाम राजनीती पार्टियों के नेता समेत नगर परिशद छेतरी के गणमान लोग उपस्ती थे अपना अपना समस्चा इसमें क्या आ सकती उसके बारे में बोले और सभी को हम लोग नोट डाउन किया है इस पर हम लोग गंभीर से विचार करेंगे देखेंगे हम चाहेंगे कि होली और सभी बरात दोनों एक ही तीती को पड़ रहा है और यहां दो समदाए के लोग रहते हैं और दोनों समदाए में आज तक किसी परकार का विवाद उपन नहीं हुआ है भाईचारे लोग बना के रहते हैं आपसी भाईचारा बना रहे इस पर विचेस मेरा ध्यान रहेगा और हम लोग नसा करके जो भुरदंगी और भंगड करते हैं उस पर मेरा विचेस नजर रहेगा और मैं चाहूंगा कि यह पर लोग अच्छा से बिताएं किसी परकार का समस्य उत्पन ना करें नहीं तो हम लोग सक्त से सक्त कारवाई करें और भुलियों और शभी बनात में नायस ब्राइविंग के समस्य हमेशा उत्पन विचेस नाजर है उस पर हम लोग द्हां दाएं, उस पर हम लोग द्हां दाएंकों शिण से जीता है